सीखने से गबराई नहीं क्योंकि यह संगर्सी नहीं अपित्तू भगती है गर जाननी है मन्जिल की दूरी तो पहले यह जानने की आपके तरक में कितनी शक्ती है नमस्कार मैं रमन सारण डारेक्टर लक्षे कोचिंग क्लासेस आप पढ़ेंगे मेरे साथ तरक शक्ती कुछ दिनों से जो चीज़ें चल रही है उसमें सोशल मेडिया के माध्यम से कुछ लोग बहुत ही गंदा और भद्दा मेरे बारे में लिख रहे हैं बोल भी रहे हैं चलिए ये सब चीज़ें राजनीती का हिस्सा अगर आप लोग मानते हैं तो करिए जिसकी जैसी मान सकता है उस हिसाब से आप कमेंट करिए लेकिन अगर कोई मेरे सरववासी पती के नाम पे कलंक लगाएगा तो उसको बरदाश नहीं किया जाएगा उसके खिलाफ मैं सक्त से सक्त कानूनी कारवाई के लिए कदम बढ़ाने जा रही हैं क्योंकि एक छुट भईये नेता ने इस तरह का बयान दिया है जो बिलकुल बरदाश के काबिल नहीं है और कुछ लोग उनकी देखा देखी और लोग भी कमेंट के माद्यम से भी ये चीजें लिख रहे है आप लोगों को बताना चाहती हूं मैं आप सभी को कि मेरा परिवार हर्याना के इसार में रहता है और हम लोग चार पीडियों से इसार में रहते हैं पास काई गाउं हरिता जहां से मेरा परिवार तालुक रखता है। मेरी सास भी है, मेरे देवर जेट भी है, मेरी लंदे भी है, मेरा सारा भरा पूरा परिवार है, मेरी बेटी भी है, हम लोग सब साथ में रहते हैं। अगर मेरे पती ने सुसाइट किया होता या मैंने उनको मारा होता तो क्या मैं इस घर में रह रही होती और मेरे पती सुसाइट क्यों करेंगे क्या कमी थी उनको क्या परिशानी थी उनको मेरे पती बहुत जिंदा दिल आदमी थे बहुत अच्छे से अपने जीवन को जी रहे थे बाहरी लोगों के कहने से सब बाते बनाते और कहते हैं जिस समय मेरे पती का सरवास हुआ जिस दिन उस दिन मैं मुंबई में थी और हमारा खेत है हिसार से निकलते ही साद हाठ क että की दोरी भी वही पे मकान भी बने वह पर कम करने वाला दो परिवार भी रहते थे उस तरिवार में दस से पंद रा मेंबर थे जो काम खेत में ऊहरी बड़ी जैठानी और उनका भी रहते ऊस sph में वो सब लोग मेरे पती को उन्होंने सबाला वो लोग वहां पे मौझूद थे और जैसे सुबह उठके पता चला रात में उनका हाट फेल वह और सुबह उनको हस्पिटल ले जाए गया सारा परिवार मौझूद थे मेरे देवर जेट मेरे सास मेरी नंदे मेरा सारा परिव किया सुसाइड किया इसका जवाब आप लोगों को कौर्ट में देना पड़ेगा मान हनी का मुकदमा में दायर करूंगी रिपोर्ट भी दर्ज करूंगी क्योंकि यह मेरे मान समान को और मेरे पती के नाम पे कलंक लगाने की साधिश है जो इंसान इस दुनिया में नहीं है ज पे संजे फोगाट के नाम पे कलंक लगाया जा रहा है उसको मैं बरदाश नहीं करूंगी मेरे पती की मैं ऐसी इंसल्ट नहीं होने दूंगी राजिनिती की वज़े से इसका जवाब मुझे चाहिए जो लोग भी ऐसी बात करें है कानून का सामना करने के लिए तैयार हो ज